Kanan Kaushal, इन्हें कौन नहीं जानता। जय संतोषी माता फिल्म जितनी बड़ी ब्लॉकबस्टर साबित हुई, उतना उनका करियर आसमान छू नहीं पाया। इसके पीछे एक ऐसी वजह थी जिसे जानकर आप उनकी और भी ज़्यादा इज्जत करोगे। दरअसल उन्होंने एक धार्मिक फिल्म में काम किया था और ऐसा कहा जाता है कि कोई कलाकार किसी किरदार पर काम करता है तब उसे वो किरदार जीना पड़ता है। उसी दौर में कलाकार अपनी इमेज को लेकर बड़े संवेदनशील होते हैं। आज ऐसा होता है कि कोई कलाकार सांस्कृतिक किरदार निभा लेता है और अगले दिन किसी पार्टी में दारू के नशे में उल्टी सीधी हरकतें करते हुए दिखाई देता है। स्टार प्लस पर महादेव सीरियल बड़ा हिट हुआ था। इस सीरियल में पार्वती का किरदार निभाने वाली कलाकार को दारू के नशे में देखा गया था। जब बात आस्था की आए तो थोड़ी मर्यादा रखनी चाहिए। वो मर्यादा kanan kaushal ने रखी थी। उन्होंने ऐसी कोई फिल्म साइन नहीं की जिससे उनकी संतोषी माता फिल्म की इमेज खराब होती, और ये काम सिर्फ एक महान कलाकार कर सकता है। शायद ही किसी को पता होगा कि kanan kaushal ना सिर्फ अभिनेत्री हैं बल्कि वे लेखिका भी हैं। Marathi साहित्य जगत में उन्होंने बड़ा योगदान दिया है। आपको ये भी बता दूं कि kanan kaushal ब्यूटी टेक्नीशियन भी हैं। इसके अलावा kanan kaushal की फिल्मों में एक बात समान होती थी, उनकी ज़्यादातर फिल्मों में या तो उनका पति मर जाता है या फिर बेटा। 1990 के आखिरी दौर में उनकी जितनी भी फिल्में आईं उसमें उन्हें अभागी महिला के रूप में दिखाया गया था। सनम आपकी खातिर, जीवनदाता, जिगरवाला, लाल परी 1990 से 1992 के दशक में रिलीज हुई उनकी आखिरी फिल्में थी। kanan kaushal का असली नाम है इंदुमती सेठ। उनकी शादी बहुत पहले ही हो चुकी थी, इस कारण से उन्हें इंदुमती पैंगणकर नाम से लोग जानते थे। इसी नाम का इस्तेमाल करके उन्होंने अपनी दो किताबें रूपसाधना और वधूचा साज श्रृंगार लिखी है। इस कार्य के लिए उन्हें महाराष्ट्र सरकार द्वारा अवार्ड्स भी मिले थे। सबसे पहले ये बता दूं कि उन्हें kanan kaushal क्यों कहा जाता है। दरअसल महान फिल्मकार और लेखक कमाल अमरोही ने उन्हें ये नाम दिया था। शायद उनकी उर्दू जबान पर पैंगणकर नाम फिसल जाता होगा, इस वजह से उन्होंने नया नाम रखा होगा। kanan kaushal का जन्म 21 मार्च उन्नीस सौ उनतालीस में एक Marathi परिवार में बड़ौदा में हुआ था। उन्हें Marathi के साथ गुजराती भी आती थी। फिल्मी करियर शुरू होने से पहले उन्होंने गुजराती के साथ Marathi रंगमंच पर भी काम कर लिया था। बहुत कम लोग जानते होंगे kanan kaushal कुछ मात्र अभिनेत्रियों में से एक थी जो पढ़ाई लिखाई के मामले में सबसे आगे थी। फिल्म इतिहासकारों का मानना है कि मेरिट लिस्ट में उन्होंने पहला नंबर हासिल किया था। आगे चलकर उन्होंने इतिहास और इकोनॉमिक विषय में एमए भी किया।
पढ़ाई में सबसे तेज होते हुए भी उन्होंने अभिनय करना जारी रखा। रंगमंच की दुनिया में भी उन्होंने कमाल का प्रदर्शन किया। इस वजह से उन्हें बड़े सितारों के साथ काम करने का मौका मिला। उनके जीवन में टर्निंग पॉइंट तब आया जब उन्होंने संजीव कुमार और लीना चिटनीस जैसे मेथड एक्टर्स के साथ दो जहां के बीच इस नाटक में काम किया। इस नाटक के बाद बाकी फिल्मकारों ने उनसे संपर्क किया और इस तरह से उन्हें फिल्में मिलने लगी। 1970 के पहले उन्हें दो फिल्मों में काम करने का मौका मिला। वो फिल्में थी पहर और आशा के दीप। दुर्भाग्य से वो दोनों फिल्में बीच में ही बंद हो गईं, पर इस बात का उन्हें कोई नुकसान हुआ नहीं, क्योंकि जल्द ही कमाल अमरोही ने उन्हें अपनी आगामी फिल्म आखिरी दिन पहली रात में साइन किया। पर इस बार भी kanan kaushal के नसीब ने साथ नहीं दिया और वो फिल्म भी बीच में रुक गई। फिल्म तो रुक गई, पर कमाल अमरोही द्वारा दिया गया नाम को उन्होंने इस्तेमाल करना शुरू किया। उसके बाद उनकी कुछ फिल्में रिलीज हुईं। सती सुलोचना, धरती ना छोड़ू, परदेसी, मेला, ये गुलिस्ताँ हमारा, रूट रंगीली आई, बिदाई, हनुमान विजय। इन फिल्मों में उन्होंने छोटे बड़े किरदार निभाए। जय संतोषी माँ फिल्म को छोड़ दिया जाए तो मान अपमान उनके जीवन की सबसे सफल हिंदी फिल्म थी। इस फिल्म में भी संजीव कुमार थे। kanan kaushal कुछ कलाकारों में से एक हैं जो साहित्य जगत से जुड़ी हुई थी। इस कारण वो अश्लीलता वाले किरदार में दिखी नहीं। उन्होंने अपने जीवन में बतौर लीड एक्ट्रेस ज़्यादा काम किया नहीं, पर जय संतोषी माँ फिल्म के कारण kanan kaushal अमर हो चुकी हैं। उनकी दमदार एक्टिंग आंखों में आंसू लाती हैं। धार्मिक फिल्मों के बाद उन्होंने चरित्र किरदार करने शुरू किए और उन्नीस सौ बावन में सनम आपकी खातिर उनकी आखिरी फिल्म साबित हुई। उसके बाद उन्होंने फिल्म जगत से संन्यास लिया और मुंबई में चैन भरी जिंदगी गुजार रही हैं। हिंदी के अलावा उन्होंने ढेर सारी Marathi फिल्मों में भी एक्टिंग की है। यहाँ तक गुजराती और भोजपुरी फिल्मों में भी उन्होंने काम किया था। Marathi सिनेमा की क्लासिक फिल्म एकटी और मुंबईचा जावई में भी kanan kaushal दिख चुकी हैं। घुंघट और गुनसुंदरीनो घरसंसार, इन दो गुजराती फिल्मों के लिए गुजरात सरकार से उन्हें अवार्ड भी मिल चुका है और 1973 की पाहुणी इस Marathi फिल्म के लिए भी महाराष्ट्र सरकार ने उन्हें अवार्ड मिला। एक्टिंग और लेखन कार्य के अलावा उन्हें सौंदर्य कला में ज़्यादा दिलचस्पी है। उनकी किताबें इन्हीं विषयों पर आधारित हैं। चेहरे की खूबसूरती के साथ मन का खूबसूरत होना भी ज़रूरी है, ये kanan kaushal अच्छी तरह से जानती हैं। उनके पति का नाम Shashikant Paingankar है। 1964 में ही उनकी शादी हो चुकी थी। शादी के बाद उनका फिल्मी सफ़र शुरू हुआ था। इस शादी से उन्हें एक बेटा पराग और एक बेटी मिलन हुई। फिल्म जगत में 40 साल गुजारने के बाद kanan kaushal ने एक्टिंग से संन्यास लिया और मुंबई में चैन भरी जिंदगी गुजार रही हैं। हमारे फिल्म जगत में kanan kaushal जैसी अभिनेत्रियां ना के बराबर हैं।